अब यार थोड़ा तंत्रिका तंत्र के बारे में अपन समझ लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा अपन तंत्रिका तंत्र के बारे में समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए <clears throat> हमारा जो शरीर है ना, देखो ये तो खोपड़ी हो गई, ब्रेन, ये एक्चुअल ओरिजिनल है बाबू, बड़ी मेहनत से मिला है। ये कैसा है? एक्चुअल ओरिजिनल है, हम सबके शरीर के अंदर ऐसा तंत्रिका तंत्र है। तो ये बेसिकली हम क्या देख रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, तंत्रिका तंत्र, ठीक है। अब सुनो, जैव प्रक्रम आप, आपने पढ़ लिया, बोलो यस सर पढ़ लिया। जैव प्रक्रम में जब हम बात करते हैं वहन की, तो हम दो प्रकार की जो है रक्त वाहिनी देखते हैं, रुधिर वाहिनी, बात समझ में, कौन सी कौन सी? धमनियां और शिराएं। हम देखते हैं धमनियां और शिराएं। तो अब ध्यान से देखना, यहां पर जो लाल वाली है, देखो आपको दिख रहा होगा तीन कलर की चीजें दिख रही होंगी, लाल दिख रहा होगा, नीला दिख रहा होगा, पीला दिख रहा होगा, ठीक है। मैं कनेक्ट करने की कोशिश करता हूं, ठीक है ना। देखो क्या आपको ये लाल वाली दिख रही है? बोलो यस सर। तो लाल वाली को अपन क्या कहते हैं? धमनी कहते हैं, बोलो यस सर। तो जैव प्रक्रम में आपने ये देखा था कि हमारे शरीर के अंदर दो प्रकार की रुधिर वाहिनी होती है, एक धमनी होती है, दूसरी शिरा होती है। खत्म खेल, ठीक है। और जो नीली वाली है बेटा, है ना, नीली वाली कहाँ है? तो ये है नीली वाली, तो इसको अपन ने कहा शिरा, ठीक है। थोड़ा ध्यान से देख लेना, ठीक। तो देखो लाल वाली को आपने कहा धमनी, नीली वाली को आपने कहा शिरा। इनका काम होता है ब्लड का आदान प्रदान, ये वो सब अपन पढ़ चुके हैं। क्या आपको पीली वाली भी दिख रही है? बड़े ध्यान से देखो, क्या आपको शरीर के अंदर पीले रंग की भी यहां पर वैसे वायर दिख रहे हैं? बोलो यस सर। तो बाबूजी ये जो पीले रंग के वायर है ना, पीले कलर के, पीले या थोड़े से <clears throat> सफेद पीले के बीच में, यही है हमारी तंत्रिकाएं। क्या है? तो यही है तंत्रिकाएं, जिसको हम नर्व्स कहते हैं। बात समझ में आ रही है? तो हमारे शरीर के अंदर बेसिकली तीन प्रकार के पाइप कह लो या वायर कह लो, क्या फर्क पड़ता है। हमारे शरीर के अंदर, हमारे शरीर के अंदर तीन प्रकार के पाइप या फिर वायर जो है वो होते हैं। दो हमारे रुधिर वाले होते हैं, बात समझ में आ रही है, जिसमें धमनी आती है और शिराएं आती हैं, और एक जो है वो होती है तंत्रिकाएं। एक जो वायर का तीसरा वाला भाग है वो है तंत्रिकाएं। तो हमारे पूरे शरीर में बहुत सारी होती हैं तंत्रिकाएं। अब सवाल पैदा होता है कि सर जरूरत क्या है, तो सिग्नल कौन लेकर आएगा? तंत्रिकाएं। कैसे लेकर आएगा? सुनो <clears throat> यार, ये नुकीला है नहीं, पर कोई बात नहीं। यदि ये नुकीला होता और इसको मैं यदि यहां पर अपने हाथ के ऊपर ऐसे ऐसे करके अंदर डालने की कोशिश करता, बात समझ में आई, तो अब यहां पर जो भी हो रहा है उसके कारण मुझे दर्द फील होगा ना। तो एक वायर तो होगा, एक ऐसी कोई तो चीज होगी जो यहां से सिग्नल लेकर आ रही है, इधर से ऐसे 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 खोपड़िया में, यहां से कोई एक ऐसी चीज होगी जो सिग्नल लेकर आएगी मेरे दिमाग तक और मुझे बताएगी कि आपके हाथ के साथ कुछ उल्टा हो रहा है, कुछ दर्द भरा हो रहा है, हाथ में दर्द हो रहा है। तो ये दर्द को फील कौन करता है? हमारा दिमाग।
और वो दर्द जो है उसका सिग्नल हमारे हाथ से हमारे दिमाग तक कौन लेकर आता है? तो ना तो धमनी लेकर आती है, ना तो शिराएं लेकर आती है, भैया कौन लेकर आती है? तो तंत्रिकाएं लेकर आती है। बात समझ में आई? तो तंत्रिकाएं जो हैं वो तंत्रिका तंत्र का भाग है। तो एक काम करते हैं, जब हमें यही पता चल गया, बहुत ध्यान से देखोगे बाबू, राइट, जब हमको यही पता चल गया, जब हमको यही पता चल गया कि हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे ऐसे वायर्स हैं, ध्यान से देखिएगा, हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे ऐसे वायर हैं जो संदेशों का आदान प्रदान करते हैं, उन्हीं वायर्स को, उन्हीं तारों को हम तंत्रिकाएं बोलते हैं। खत्म खेल, टाटा बाय बाय। बात समझ में आई? तो हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे ऐसे वायर हैं, ऐसे तार हैं जो कि <clears throat> जो कि सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। सूचनाएं शरीर के अंगों से दिमाग तक लेकर आते हैं, मेरु रज्जु तक लेकर आते हैं, और मेरु रज्जु और दिमाग से कहां पर लेकर जाते हैं? शरीर के अलग-अलग अंगों तक लेकर जाते हैं। बात समझ में आई? बोलो यस सर। अब आपको पूरा समझ में आ रहा होगा कि इस चैप्टर में कवि कहना क्या चाहता है। बात समझ में? तो तंत्रिकाएं भैया जिनका काम होता है नियंत्रण और समन्वय करवाना। अब हमने क्या किया, हमने सारे तंत्रिकाओं को सेपरेट कर दिया। एकदम ओरिजिनल फोटो है किसी महान इंसान, इंसान की जिसने अपने पूरे शरीर को ही दान कर दिया, राइट, आप लोगों को समझाने के लिए। तो ध्यान से देखिएगा इसमें क्या-क्या है। तो आप यदि ऊपर तो आपको लाइट आ रही होगी, राइट, बड़े ध्यान से यदि आप देखेंगे तो आप पाएंगे <clears throat> कि ये जो चीज है बेटा, ठीक है, ये है हमारा मस्तिष्क। ये क्या है? तो ध्यान से देखिएगा तो ये है मस्तिष्क। आप बोलोगे सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आपको एक बड़ी सी ऐसी लाइन दिख रही है क्या? ये ऐसी ऊपर से नीचे तक रस्सी जैसी, ये हमारी मेरु दंड के अंदर होती है। रीढ़ की हड्डी जो होती है उसके अंदर ये कॉर्ड या रस्सी जैसी होती है, इसीलिए इसे हम कहते हैं स्पाइनल कॉर्ड, यानी कि मेरु रज्जु। बाबू क्या बोलेंगे? मेरु, और क्या बोलेंगे? रज्जु। बोलो यस सर। बात समझ में आई? तो इसको अपन बोलेंगे मेरु रज्जु। कंफ्यूज नहीं होना है। मेरु दंड बोले तो हड्डी, मेरुदंड बोले तो हड्डी, और उसके अंदर पाई जाती है एक रस्सी जैसी चीजें। बात समझ में आई? उसको रस्सी नुमा होती है, ऐसा नहीं कि एकदम बहुत नाजुक होती है, और रस्सी जैसा एक मोटा वायर पाया जाता है, और वो जो मोटा वायर है उसको अपन बोलते हैं मेरु रज्जु, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड। बात समझ में आ गई? तो देखो खोपड़ी पार्ट है तंत्रिका तंत्र का, यानी कि मस्तिष्क भाग है तंत्रिका तंत्र का। मस्तिष्क की मेडुला से मेरु रज्जु कनेक्टेड होती है। मस्तिष्क की, राइट, बड़े ध्यान से देखिएगा, मस्तिष्क की मेड्यूला से, यहां कहीं पर मेड्यूला होती है, अपन पूरा डीप में पढ़ेंगे, मस्तिष्क की मेड्यूला से मेरु रज्जु कनेक्टेड होती है। ओके, और मेरु रज्जु और मस्तिष्क से बहुत सारी, बहुत ध्यान से देखिएगा, हाथ के तरफ, पैर के तरफ, ठीक है, सब तरफ जो है क्या पाई जाती हैं, ये जितनी भी छोटी छोटी आपको दिख रही हैं यहां पर, इन्हें हम कहते हैं क्या, तो भैया यही है तंत्रिकाएं। तंत्रिकाएं, खत्म खेल, अरे टाटा बाय बाय। तो अपने पूरे शरीर के अंदर सिग्नल का आदान प्रदान करना, अंगों को ऑर्डर देना, अंगों के पास से जानकारी एकत्र करना, तो हमारी आंखों से दिमाग तक सिग्नल भी लेकर कौन जाता है, ध्यान से देखिएगा, तंत्रिकाएं। हमारे जीव से, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी, हमारे जीव से हमारे दिमाग तक सिग्नल कौन लेकर जाता है, तंत्रिकाएं। कैसे पता चलता है कि किसी चीज का स्वाद क्या है, तंत्रिका बताती है। बात समझ में आई? हमारे कान से हमारे मस्तिष्क तक सिग्नल कौन लेकर जाता है, तंत्रिकाएं। हमारी त्वचा से कौन सिग्नल लेकर जाता है कि भाई मत मारो, दर्द हो रहा है, काहे परेशान हो रहे हो, तंत्रिकाएं। तो ये सारा खेल कौन करता है, तंत्रिकाएं। कहानी बिल्कुल क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, ट्रेलर अपन देख चुके हैं, मूवी में तो अपन निपटाई देंगे इस चैप्टर को, ठीक है जी। तो तंत्रिका तंत्र के अंदर भैया मस्तिष्क है, मेरु रज्जु है, तंत्रिकाएं हैं। इतना क्लियर बोलो यस सर। और ओरिजिनल आप देख सकते हो किसी इंसान से जो है तंत्रिका तंत्र को निकाला गया है। तो देखो हाथ की तरफ भी बहुत सारे वायर्स हैं, पैर की तरफ भी है, मेरु रज्जु में भी है, मस्तिष्क में भी है। और फिर <clears throat> देखो यदि हम साइड से देखें तो ध्यान से देखिएगा, ये वाले भाग के अंदर मस्तिष्क है और ये जो आपको दिख रहा होगा रीढ़ की हड्डी के अंदर, रीढ़ की हड्डी के अंदर आपको जो नीला लाल काला पीला दिख रहा होगा ये है मेरु रज्जु। तो मेरुदंड यानी कि बैकबोन के अंदर पाई जाती है क्या, स्पाइनल कॉर्ड, जिसे हम क्या कहते हैं, मेरु रज्जु। तो मेरु रज्जु और मस्तिष्क और तंत्रिकाएं जो हैं ये हमारे नियंत्रण और समन्वय का भाग है। ड्रॉ करने जैसा कुछ नहीं है, एक बार आप इसको देख लीजिए। बढ़ते हैं आगे, बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। एक बार पूरा देख लो, कोई डाउट है तो पूछ लो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर। काम आप तो पता ही चल गया ना हमको, हमको जब यही पता चल गया कि हमारे पूरे शरीर के अंदर भैया मस्तिष्क है, मेरुरज्जु है और तंत्रिकाएं हैं, बात समझ में आई, तंत्रिकाएं हैं, तो इसका मतलब एक चीज तो क्लियर हो गई, एक चीज तो क्लियर हो गई कि ऐसा सबके शरीर के अंदर है और इसी का काम है नियंत्रण करना और समन्वय करना, ठीक है, बोलो यस सर, ठीक जी, चलो।